Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and hack, जिससे आपके घर और किचन की सारी मुश्किल काम होंगे बहुत ही आसान, खुद के लिए टाइम निकल पाओगे, खूब सारी बचत भी कर पाओगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की पहली टिप बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा, खासतौर में इस गर्मियों के टाइम बहुत ही ज़्यादा काम में आएगा। तो इसके लिए कोई सा भी एक बाउल ले लीजिए, उसमें एक गिलास के करीबन पानी ले लीजिए और यहाँ पर हमें लेना है प्याज। तो प्याज को मैं इस तरह से ग्रेट कर लूँगी, चाहे तो इसे खलबट्टे में कूट के या फिर मिक्सी जार में पीस के इसका रस आपको निकाल लेना है। और उस प्याज के रस को इस तरह से इस पानी के साथ आपको मिक्स करना है। सिर्फ प्याज की रस आप मिक्स करेंगे और उसके बाद एक चम्मच नमक हमें ऐड करना है और इस पानी में हम अच्छी तरीके से नमक को भी मिक्स कर लिए हैं। और उसके बाद हमें लेना है बेकिंग सोडा, यानी कि मीठा सोडा। मीठा सोडा भी हम एक चम्मच लेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिए हैं। तो इस तरह से देखिए बहुत ही बढ़िया सा यूज़फुल सा एक सॉल्यूशन बन के तैयार हो चुका है। और इसे हम इस तरह देखिए जो स्प्रे बोतल है ना उसमें हम डालेंगे ताकि इसे हम सही से यूज़ कर पाएँ। अब देखिए गर्मियों के टाइम छिपकली, कॉकरोच, काफ़ी तरह तरीके की जहरीले कीड़े मकोड़े इधर उधर घूमती हुई दिखते हैं। ख़ास तौर में किचन प्लेटफॉर्म में या फिर रात के अंधेरे में आप देखिएगा गैस स्टोव में भी इस तरह से अभी कॉकरोच बहुत ज़्यादा दिखता है। बारिश के दिनों में जैसे कि नमियाँ बढ़ती है तो कॉकरोच की तादाद बहुत ज़्यादा होने लगता है। तो आपको क्या करना है, इस स्प्रे का यूज़ लेना है। चाहे तो आप छिपकलियों को भगाने के लिए भी कर सकते हो, दीवार पे या जहाँ जहाँ पे आपको लगता है कि छुपी हुई होती है उन सभी जगहों पे आप स्प्रे कर सकते हो। और रात के टाइम स्पेशली आपको क्या करना है, स्प्रे का मतलब ये जो सॉल्यूशन हमने बनाए है ना इसका यूज़ आप इस तरह से लोगे। जैसे कि आप किचन प्लेटफॉर्म या गैस स्टोव अच्छी तरीके से साफ़ कर लिए हैं और उसके बाद इस स्प्रे को इस तरह से छिड़क मतलब छिड़कते हुए अच्छी तरीके से उसे वाइप कर लीजिएगा या फिर इस तरह से इसे छिड़का के रख दीजिएगा। तो इसकी स्मेल जो होता है ना बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, जो कि किसी भी तरीके के कीड़े मकोड़े हो गया या छिपकली वगैरह को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। तो ये काम आपको डेली करना है और ये सॉल्यूशन ख़राब नहीं होगी, एक बार बनाएंगे तो तीन से चार दिन इस तरह से आपको चल जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये वाली ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला ट्रिक। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने लिया है नींबू के छिलके। आप सभी को पता है कि नींबू में होता है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी, लेकिन उससे भी ज़्यादा विटामिन सी आपको इसके छिलके में मिलेंगे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इस छिलके का यूज़ करना है। ख़ासतौर में इस गर्मियों में भयंकर गर्मी है अभी और इस टाइम ना हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो जाता है। तो इसलिए फ्रेंड्स हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पी करके, डिटॉक्स वाटर पी करके हमें स्वस्थ रहना चाहिए। तो यहाँ पर हमें डिटॉक्स वाटर बनाने के लिए यानी कि ये जो छिलके हैं इन्हें हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसे कट करने के बाद हम लेंगे एक बोतल में एक लीटर पानी, यानी कि एक दिन में आपको एक लीटर डिटॉक्स वाटर इस गर्मियों में ज़रूर से पीने चाहिए।
तो यहाँ पर आप क्या कीजिएगा, एक लीटर पानी ले लीजिएगा और उस पानी में इस तरह से आपको क्या करना है, ये जो छोटी छोटी कटी हुई जो नींबू के छिलके हैं उन्हें आप डाल दीजिएगा और 20 से 25 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दीजिएगा ताकि छिलके के जितने भी गुडनेस है वो पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और उसके बाद इस पानी को आप छान लीजिएगा। छानने के बाद आपको इस पानी को थोड़ी थोड़ी करके पीना है, यानी कि दिन भर आप इस पानी को पीते रहेंगे। तो इससे क्या होगा, आपका बॉडी बिल्कुल भी डिहाइड्रेट नहीं होगा। तो इस गर्मियों के टाइम ये छोटी छोटी ट्रिक आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला ट्रिक। फ्रेंड्स, साड़ी पहनना हम सभी लेडीज़ को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। हालांकि अभी उतना साड़ी हम उतना वेयर नहीं करते हैं, लेकिन शादी पार्टी या फिर किसी भी फंक्शन में हम साड़ी ज़रूर से पहनते हैं। लेकिन होता क्या है, इस तरह का जो हेवी साड़ी होता है जो सिर्फ शादी पार्टियों में ही पहना जाता है, तो इस तरह का हेवी साड़ी एक बार पहनने के बाद हम नहीं धोते हैं इसे, चार पांच बार और पहनते हैं या दो तीन बार और इसे वेयर करते हैं, उसके बाद ही इसे हम ड्राई वॉश के लिए देते हैं। लेकिन दोस्तों होता क्या है, चाहे इसे हम एक बार पहने या फिर दो बार पहने, पहनने के बाद अब देखिएगा इसमें से अजीब सा स्मेल आता है। साथ ही साथ कई बार जब हम इसे पहनने के बाद अलमीरा में रख देते हैं ना, तो इसमें वाइट कलर का फंगस भी आ जाता है, जिससे कि साड़ी ख़राब होने का डर रहता है। तो इसलिए हम साड़ी को धोए चाहे ना धोए, एक बार धूप ज़रूर दिखाते हैं। अब देखिए डायरेक्ट साड़ी में अगर धूप लगेगा ना तो साड़ी का जो कलर है वो ख़राब हो जाता है, या फिर धूल मिट्टी से साड़ी गंदा हो जाता है, या फिर साड़ी का कलर भी ख़राब हो जाता है। तो इसके लिए जैसे आप हैंगर में साड़ी को लगाते हो इसी तरह से लगाओगे, ऊपर से एक टी शर्ट इस तरह से डाल दोगे। टी शर्ट डालने से क्या होगा, अब देखिए यहाँ पर आप देख ही सकते हैं साड़ी पूरी तरीके से इस टी शर्ट की मदद से प्रोटेक्ट हो चुका है। अब इसे आप छत पर, बलकनी पर, कहीं पर भी हैंग कर सकते हो। इससे धूल मिट्टी से भी साड़ी आपका बचेगा, यानी कि धूल मिट्टी गंदगी बिल्कुल भी साड़ी में नहीं लग पाएगा और डायरेक्ट धूप के कांटेक्ट में भी नहीं आएगा। और इसी तरह से आप अलमारी में साड़ियों को हैंग करते टाइम भी इस प्रोसेस को कर सकते हो। इससे आपकी साड़ी का कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, साड़ी का पॉलिश भी ख़राब नहीं होगा और साड़ी गंदे भी नहीं होंगे। तो बस पुराना टी शर्ट आपको ज़रूरत है। उम्मीद करती हूँ ये वाली ट्रिक भी आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल ट्रिक। फ्रेंड्स, लहसुन छीलना सबसे बड़ी सरदर्दी वाला काम होता है। कई लोग लहसुन की अचार बनाते हैं तो उन्हें इकट्ठी काफ़ी सारी लहसुन छीलना होता है, या फिर जब हम सब्जियों में लहसुन डालते हैं तब भी हमें लहसुन छीलने की ज़रूरत पड़ती है। तो जब हम एक एक लहसुन को छीलते हैं तो एक तो हमें बहुत टाइम लगता है, दूसरी बात देखिए लहसुन की जो माउथ होता है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड यानी कि बहुत ही ज़्यादा टाइट रहता है, उन्हें छीलते टाइम नेल्स में पेन भी होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी लहसुन छीलने का एक ऐसा यूज़फुल सा ट्रिक जिसके मदद से आप मतलब कुछ ही मिनटों में काफ़ी सारी इकट्ठी लहसुन छील पाओगे, वो भी बिना किसी चाकू या फिर आपको दिक्कत भी नहीं होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, लहसुन की जो गांठ है उस गांठ में से लहसुन की एक एक कलियों को आप इस तरह से अलग कर लोगे, ठीक है। ये प्रोसेस आपको सिर्फ करनी है, इसमें ज़्यादा बिल्कुल मेहनत नहीं है। और उसके बाद लहसुन की जो सूखी हुई छिलके हैं, यानी कि जब लहसुन के गांठ में से जो इसकी कलियां हैं इसे अलग करेंगे तो ये जो छिलके हैं इसे आप हटा दोगे। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से। अब हमें क्या करना है, देखिए डेली दूध तो बॉयल होता है, हर एक के घर में डेली एक बार ना एक बार दूध बॉयल तो होता ही है। तो अब आपको करना क्या है, जब दूध बॉयल करने के लिए रखें तो ऊपर से इस तरह से जाली वाला प्लेट भी आप रख दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से जाली वाला प्लेट रखने के बाद जो एक एक कलियों को, यानी कि लहसुन की जो एक एक कलियों को तोड़ के रखे हैं, उन्हें इस तरह से इस जाली वाली प्लेट के ऊपर रखेंगे और उसके बाद ढक्कन के मदद से पूरी तरीके से अच्छी तरीके से कवर कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, जैसे जैसे दूध बॉयल होगा तो स्टीम निकलेगा और इसलिए लहसुन बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा। वैसे तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक से डेढ़ मिनट लगता है, यानी कि आपको ज़्यादा टाइम इस तरह से आपको नहीं रखना है, सिर्फ एक से डेढ़ मिनट इस तरह रखना है। तो उसके बाद अब देखेंगे लहसुन अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, यानी कि इसकी जो छिलके हैं वो लूज़ हो जाएगा। उसके बाद इसे छीलने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगा, चाकू या किसी भी तरीके के कोई टूल आपको ज़रूरत नहीं होगी। आप इस तरह से फटाफट फटाफट काफ़ी सारी इकट्ठी लहसुन को छील लोगे और आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा। तो ये वाली छोटी सी ट्रिक है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। उम्मीद करती हूँ ये वाली ट्रिक आपका बहुत काम आएगा, तो आप वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल ट्रिक, गैस सिलेंडर, जो कि हर घर में यूज़ होता है। लेकिन होता क्या है, जहाँ पर भी हम गैस सिलेंडर को रखते हैं आपको पता ही होगा उस जगह में जंग का निशान बन जाता है, यानी कि सर्कल आकार में आपको जंग का निशान दिखेगा ही दिखेगा, जो कि बहुत ही भद्दा लगता है देखने में। और दूसरी बात ये होता है कि उस निशान को छुटाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भी होता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर एक के पास ट्रॉली हो। अगर ट्रॉली है तो बहुत अच्छी बात है, ट्रॉली के ऊपर अगर गैस सिलेंडर को रखेंगे तो इस तरह जंग की निशान बिल्कुल भी नहीं पड़ते हैं। लेकिन अगर ट्रॉली नहीं है या फिर आपके घर में दो सिलेंडर होते हैं तो एक पे एक को तो आप ट्रॉली पे रखते हैं और दूसरे को आप ऐसे ही रखते हो, जंग के निशान ना आए तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक लेना है आपको कच्चा आलू, उसको उसका एक छोटा सा टुकड़ा आप ले लीजिएगा और चाकू के मदद से छोटी छोटी सी छेद इस तरह से बना दीजिएगा ताकि आलू की जो रस है वो अच्छी तरीके से निकल के आए। आलू के रस किसी भी तरीके की जंग को छुटाने में या फिर जंग लगने नहीं देता है। साथ ही में हमें लेना है सरसों तेल। अब सभी को पता होगा सरसों तेल भी जंग छुटाने में या फिर जंग लगने नहीं देते हैं, इसलिए आलू के ऊपर थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दीजिएगा और इस आलू को इस तरह सिलेंडर की तली वाली पार्ट में आपको रब कर देना है ताकि इसकी तली वाली पार्ट में इसका हल्का सा कोटिंग लग जाए।
तो इससे क्या होगा, बिल्कुल भी जंग नहीं लगेंगे। अब चाहें तो इस सिलेंडर को आप कहीं पर भी रख लीजिए, वहाँ पर जंग का निशान बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी ट्रिक भी आपका बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.